नमस्कार सभी को, आपके सभी आगामी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए 1000 MCQ क्वेश्चन की जो सीरीज शुरू की गई थी वो आपकी अभी चालू है, जिसमें आपको 350 क्वेश्चन तक प्रोवाइड करा दिए हैं। लेकिन आज आपको 350 से 400 तक के क्वेश्चन इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो प्रश्न आपके सभी प्रीवियस ईयर एग्जाम से लिए गए हैं, जो कि आपके प्रीवियस ईयर एग्जामों में पूछे जा चुके हैं या फिर एनसीईआरटी बेस हैं जो आपके एग्जाम में पूछने के लायक हैं। तो आइए प्रश्नों की शुरुआत करते हैं और बाकी की वीडियो आपको इसी सीरीज में हमारे यूट्यूब चैनल Shiksha Meri Dost पर मिल जाएंगी, आप जा करके देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 351। भारत की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड माउंटबेटन भारत के आखिरी गवर्नर जनरल थे जो भारत की स्वतंत्रता तक रहे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों को कब निलंबित किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान नागरिकों के मौलिक अधिकारों को भी निलंबित करने का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान निर्माण प्रक्रिया में कुल कितनी रकम खर्च हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत के संविधान को बनाने में 6.4 करोड़ रुपए का खर्चा आया था। अगला प्रश्न है, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह कथन किसका था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी लोकमान्य तिलक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ को किसने बसाया था? अगर आपको पता है तो आप आंसर दीजिए और आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों के आंसर देने की कोशिश कीजिए ताकि आपको पता लग सके कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आसफुद्दौला ने, और यह गोमती नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में इंडिया को भारत भी माना गया है या फिर कहा गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 1 में, और भारत को केवल संविधान के अनुसार इंडिया या भारत दो ही नामों से जाना गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों की सूची में से संपत्ति के अधिकार को कब हटाया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 1978 में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चोल साम्राज्य का एक उदाहरण है? अगर आपको आंसर पता है तो आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ऐरावतेश्वर मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस देश को मानवाधिकार परिषद से निलंबित किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी रूस को। ये आपका करंट अफेयर्स है, अगर आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये भी आपका करंट अफेयर्स है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सत्यपाल मलिक को। इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए। अगला प्रश्न है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन होते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B vitamin B complex में 8 विटामिन होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्किम। ये भी आपका करंट अफेयर्स है, आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। तो अगला प्रश्न है, भारत में किसके सुझावों पर सरकार द्वारा कृषि फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी निर्धारित किया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी कृषि लागत और मूल्य आयोग द्वारा यानी सीएसीपी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्म योद्धा ग्रंथ निम्नलिखित में से किसके जीवन पर आधारित है? अगर आपको आंसर पता है तो आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी के जीवन पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व है लेटेराइट मिट्टी में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी आयरन ऑक्साइड। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे रेल कोच फैक्ट्री किस शहर में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी कपूरथला में भारतीय रेलवे रेल कोच फैक्ट्री स्थित है। अगला प्रश्न है, यूनिसेफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अगर आपको आंसर पता है तो दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 1946 में यूनिसेफ की स्थापना की गई थी। तो अगला प्रश्न है, इनमें से किसे world press photo of the year 2022 का खिताब दिया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एम्बर ब्रैकन को। और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये आपका करंट अफेयर्स है, आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये भी आपका करंट अफेयर्स है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अमर मित्रा को। आप नोट डाउन कर लीजिए। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन देकर आप आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 16 सितंबर को। अगला प्रश्न है, मेखला चादर निम्नलिखित में से किस राज्य का पारंपरिक परिधान या फिर पहनावा है? अगर आपको आंसर पता है तो दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए असम। अगर आपको प्रश्न अच्छे लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और फॉलो भी कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगला प्रश्न है, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सासाराम में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर शब्दावली में निबल को और किस नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन देखकर आप आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B half byte. Half byte को निबल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? और ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी विटामिन सी जल में घुलनशील होता है। और आपको बता दें कि विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलनशील होते हैं, बाकी के सभी विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं क्योंकि एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हुबली में। और भारत के सभी महत्वपूर्ण रेलवे मुख्यालय कहाँ स्थित हैं ये हमने आपको पहले ही प्रोवाइड करा दिए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष सुल्तान अजलान शाह कप कहाँ आयोजित किया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मलेशिया में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सुधार संघ का निर्माण कब हुआ? अगर आपको आंसर पता है तो आंसर दीजिए और आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 1870 में। अगला प्रश्न है, एन एरा ऑफ डार्कनेस नामक पुस्तक किसने लिखी या फिर इसके लेखक कौन हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B Shashi Tharoor. Next question है, हाल ही की लॉन्च पुस्तक not just a night watchman my innings with BCCI के लेखक कौन हैं? अगर आपको पता है तो आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी विनोद रॉय। अगर आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति नामक योजना की शुरुआत की गई? ये आपका करंट अफेयर्स है, आप चाहें तो इसे भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। अगला प्रश्न है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी रिवर्स रेपो दर कितने प्रतिशत रखी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चार परसेंट। लेकिन आरबीआई की रिवर्स रेपो दर बदलती रहती है, इसलिए जो वर्तमान में हो उसे याद रखें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चंपारण में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने कब शुरू किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 1942 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के दौरान किसने अपनी वकालत छोड़ी थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मोतीलाल नेहरू ने। अगला प्रश्न है, नमक सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से कौन गांधी जी से जुड़े? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सरोजनी नायडू। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उत्थान के लिए जन चेतना जगाने हेतु किसने लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी ने। अगर प्रश्न आपको एग्जाम की दृष्टि से अच्छे लगते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और लोगों तक शेयर भी कीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सामाजिक भेदभाव की बढ़ती घटनाओं को रोकने के लिए इल्बर्ट बिल किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड रिपन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से त्यागपत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की? वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी फॉरवर्ड ब्लॉक की। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह कब शुरू किया गया? अगर आपको पता है तो आप आंसर दीजिए।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 1917 में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा संपादित अंग्रेजी साप्ताहिक पत्रिका कौन सी थी? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B Young India. Next question है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अगर आपको पता है तो ऑप्शन देखकर आप आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी लाला लाजपत राय। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष है कौन था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए डब्ल्यू सी बनर्जी। जो क्वेश्चन रिपीट होता है उसका अर्थ ये होता है कि वो क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है और कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने कब हरिजन पत्रिका का प्रकाशन आरंभ किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 1933 में। अगला प्रश्न है, रॉलेट एक्ट किस वर्ष में पारित हुआ था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 1919 में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैफोर्ड क्रिप्स किस दल अथवा समूह का था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए लेबर पार्टी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा को किस देश के संविधान से लिया गया है? अगर आपको आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इंग्लैंड के संविधान से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में भारत भाग्य विधाता उत्सव का आयोजन किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी नई दिल्ली में। ये आपका करंट अफेयर्स है, आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन किस स्थान पर गुजारे? ऑप्शन देखकर आप आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी श्रावणबेलगोला में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनालेक्टस नामक पवित्र ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कन्फ्यूशियस धर्म से, जो कि कन्फ्यूशियसवाद का है। तो आज की वीडियो में आपके 400 तक क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। अगर आपने इससे पहले के क्वेश्चन नहीं देखे तो बाकी के 350 क्वेश्चन आपको हमारे यूट्यूब चैनल Shiksha Meri Dost पर इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और 1000 क्वेश्चन की सीरीज में मिल जाएंगे, आप जा करके देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नोट्स हम आपको प्रोवाइड करा सकें। तो धन्यवाद। अगर आपको किसी पीडीएफ की आवश्यकता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कराएंगे। तो अच्छे से तैयारी करते रहिए। धन्यवाद।